Welcome to Study IQ. My name is Amit Varidhi Kilor and tell me who is he? क्या आप इसे पहचानते हैं? इनको पहचानते हैं? इनका नाम क्या है? Dalai Lama. Dalai Lama is not the name. इनका नाम क्या है? अरे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का नाम थोड़ी ना है। प्राइम मिनिस्टर तो टाइटल है, नेम तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी है। इनका नाम क्या है? Dalai Lama इनका टाइटल है। Dalai Lama किसी का नाम नहीं होता है, इट्स ए टाइटल। जैसे प्रधानमंत्री, गृह मंत्री होता है, चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री होता है, दैट्स ए टाइटल। उनका नाम थोड़ी ना है। इनका नाम है तेंजिन गयोत्सो और आप लोग इन्हें जानते हैं Dalai Lama के नाम से। इंडीड आपको लगता है कि वो Dalai Lama इनका ही नाम ही है और कोई नाम पता भी नहीं था। तेंजिन गयात्सो इनका नाम है। आज हम इनके बारे में बात करते हैं और इनके सक्सेसर के बारे में बात करते हैं। tibetan buddhism के ये सबसे बड़े spiritual leader हैं तेंजिन गयात्सो। और tibetan buddhism में जो सक्सेसर होता है, बेसिकली जो स्पिरिचुअल रिलीजियस लीडर का जो सक्सेसर होता है, वो बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से ढूंढा जाता है। उसके बारे में बात करते हैं, बट मोर इंपॉर्टेंटली वो हमें इंटरेस्टिंग तरीके की बजाय एक्चुअली में हमारा इस समय उद्देश्य है कि इस, इस जो ये Dalai Lama है, he is the fourteenth Dalai Lama, ठीक है। इनसे पहले तेरह और Dalai Lama हो चुके हैं। जैसे कि प्रधानमंत्री भी हमारे प्रधानमंत्री से पहले और प्रधानमंत्री हो चुके हैं, उसी प्रकार से इनसे पहले तेरह Dalai Lama थे। अगले वाला भी जो होगा वो भी Dalai Lama होगा, परंतु जो अगला Dalai Lama पंद्रहवां Dalai Lama है, उसको चुनने का जो तरीका है, एक तो वो इंटरेस्टिंग है और साथ में उसमें China का क्या इंटरेस्ट है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है। Fourteenth and the current Dalai Lama, इनका टाइटल है, याद रखेंगे, नाम है तेंजिन गयात्सो। इस समय बेसिकली सबसे फेमस बुद्धिस्ट फिगर है। अगर आपसे मैं पूछूं कि कोई famous spiritual religious Buddhist figure का नाम बताइए, तो महात्मा बुद्ध के बाद आपको Dalai Lama का नाम याद आएगा। दूसरे वाला सो, सोचना में बड़ी मुश्किल पड़ेगी। तो ये है टॉलेस्ट लीडर। पिछले साल पिचासी साल के हो गए थे और इस समय तिब्बतियंस, क्योंकि ये tibetan buddhism के लीडर हैं, याद रखिए कि कौन से धर्म के लीडर हैं, tibetan buddhism एक सेक्ट है। buddhism अलग अलग सेक्ट में बचा हुआ है, हीनायान, महायान, इस प्रकार से उसी में से एक सेक्ट है tibetan buddhism का। Dalai Lama जिसको आप अभी पहचानते हैं, उन्नीस सौ उनसठ में China से, तिब्बत से बेसिकली, क्योंकि ये तिब्बत, तिब्बती तिब्बत में रहते थे, भागकर भारत आए थे और तब से लेके आज तक ये भारत में धर्मशाला में रहते हैं। भारत ने इनको असाइलम दिया और जो पूरी की पूरी उस समय इनके साथ जो लोग असाइलम सीख किए थे, इस समय पूरी की पूरी जो तिब्बतियन इन एग्जाइल कम्युनिटी है भारत के अंदर, वो कम से कम डेढ़ लाख लोगों की, ठीक है। धर्मशाला नाम से मालूम होगा आपको, जब आप धर्मशाला जाते हैं तो ऊपर एक और छोटा सा कस्बा पड़ता है धर्मकोट, वो वहां पर इनका tibetan buddhism का हब है जहां पर Dalai Lama है, ठीक है। अब सवाल यह है कि अब क्योंकि ये पिचासी साल के हो चुके हैं तो इनका सक्सेसर कौन आएगा?
Dalai Lama का जो सक्सेसर होता है, dalai lama के सक्सेसर के बारे में जो मान्यता है या जो विश्वास है वो ये है कि dalai lama री इनकारनेट करते हैं, राइट। यही dalai lama तेरहवें dalai lama थे, वही बारहवें थे। बारहवें की जब मृत्यु हुई तो वही dalai lama ने री इनकारनेशन ले ली दूसरे dalai lama में। ये इस प्रकार से बेसिकली मान्यता है tibetan buddhism की। और जो अगला dalai lama होगा वो पहले वाला dalai lama खुद ही चूज करता है, वो खुद ही बता देता है कि मैं कैसे जन्म लूंगा। कई बार दूर से प्रेडिक्ट कर देते हैं कि जब dalai lama बताने से पहले कि जैसे सपोज कीजिए कि 1930 में कोई dalai lama की मृत्यु हो रही है तो वो अपनी मृत्यु से पहले प्रेडिक्ट कर देते हैं कि मैं 1955 में या 1952 में कहीं ऐसी जगह पर जन्म लूंगा। और उसके बाद फिर tibetan buddhism के जो सीनियर रिलीजियस लीडर हैं they find out that Dalai Lama और फिर उसको पूरी तरह उसी तरह से वेनरेट करते हैं। ये उस समय सोच के देखिए, आज 85 इयर्स के हैं तो 1959 में तो बिल्कुल 14-15 साल के ही होंगे। उस समय ये पहले से ही dalai lama चूज किए जा चुके थे जब ये यहां पर आए dalai lama, तब से लेके ये tibetan buddhism के लीडर हैं और एक Tibetan government in exile India में स्थापित है। इंपॉर्टेंट इशू है ये सिर्फ सक्सेशन के प्रोसेस के लिए नहीं परंतु जियोपॉलिटिकल इशू के लिए। ये पहला रिलीजियस सक्सेशन है जो कि जियोपॉलिटिकल इशू है, क्योंकि इसमें स्टेक होल्डर है तिब्बत की जो लेजिटिमेट गवर्नमेंट है एंड china का जो बेसिकली तिब्बत के ऊपर कंट्रोल है। As per Tibetan Buddhist customer customs, the Dalai Lama has control over his reincarnation. बात सही है। When he dies, his soul passes to another person who is discovered by a group of monks anointed as, as the next Dalai Lama and then venerated as such. ये सिंपल सा प्रोसेस है। In 2011, the Dalai Lama said that once he turns 90, यानी कि 3-4 साल 2025 के करीब में, he would decide whether he'll be reincarnated or whether he'll represent the last avatar of the Avalokiteshvara. यानी कि ये खुद डिसाइड करेंगे 90 की उम्र पे कि बेसिकली ये रीइंकार्नेट होंगे या फिर बेसिकली ये फाइनली dalai lama का लास्ट जन्म था और इन्होंने अब फिर कंप्लीटली बुद्धत्व प्राप्त कर लिया है। अवलोकितेश्वरा, ये भी अच्छी बात ध्यान कर लीजिए कि dalai lama जो होता है इस अवतार ऑफ अवलोकितेश्वरा, यहीं पे लिख लीजिए अवलोकितेश्वरा। अवलोकितेश्वरा होता है बोधिसत्व। बुद्ध, buddhism में एक कॉन्सेप्ट होता है कि बुद्ध बनने से पहले कई सारे जन्म लेने पड़ते हैं और उस जन्म में जब आप कुछ ऐसा काम करते हैं जो कि आपको एनलाइटमेंट की तरफ ले जाता है तो आप बोधिसत्व बन जाते हैं। प्राइमरली स्पीकिंग चार चीजें, जैसे कि स्पेसिफिकली हम बताएं, यहां पर मैं लिख देता हूं आपके लिए। सबसे पहले equanimity, number 2 joy, number 3 compassion and number four kindness. जो इन चारों चीजों को मैनिफेस्ट करता है वो आदमी, वो इंडिविजुअल या वो being, it can be an animal also, it can be a bird also, वो बोधिसत्व कहलाता है। अवलोकितेश्वरा इसी प्रकार के एक बोधिसत्व हैं बुद्धिस्ट मिथोलॉजी में। उसी अवलोकितेश्वरा जो कि एक कंपैशन के बोधिसत्व के नाम से जाने जाते हैं, उसी के अवतार है dalai lama, चौदहवें अवतार, चौदहवें, चौदहवें dalai lama इस समय हमारे सामने हमारे देश में रहते हैं। ठीक है, ये चीजें पूछी जा सकती हैं कि बोधिसत्व के किस चार वर्च्यू को मैनिफेस्ट किया जाता है। सबसे पहले हो गया काइंडनेस यानी कि दया भाव, कंपैशन यानी कि दूसरों के प्रति करुणा, तीसरा यानी कि जॉय यानी कि मुदित, मुदिता जो होती है उसको पाली भाषा में, बुद्धिस्ट की जो लैंग्वेज होती है टेक्स्ट की, पाली भाषा में मुदिता कहा जाता है। एंड इक्वानिमिटी, इक्वानिमिटी मतलब कि उपेक्षा, कंप्लीटली एकदम किसी भी चीज पे रिएक्ट नहीं करना, स्थिर हो जाना, इमोशंस को फुली कंट्रोल कर लेना। इन चारों चीजों से मोर इंपॉर्टेंट है कंपैशन और काइंडनेस। अगर आप दया और करुणा भाव रखते हैं अपने मन में तो बेसिकली आप बुद्ध बनने के रास्ते पर हैं और बुद्ध बनने वाले हैं, buddhism एनलाइटमेंट अचीव कर लेंगे। नेवरदलेस आज के फोकस पे यहाँ पर मैं ये भी दिखा देता हूं कि अवलोकितेश्वरा पे एक क्वेश्चन भी आया था UPSC में। देखिए UPSC Prelims 2008 में पूछा था, with reference to Indian history who among the following is a future Buddha yet to save the world. ऐसा आने वाला कौन सा बुद्ध है? अब अगर हमें पता हो अवलोकितेश्वरा के तो अवतार भी आ रहे हैं, तो इसका मतलब अवलोकितेश्वरा तो बेसिकली ऑब्वियसली हो ही नहीं सकता है, राइट, क्योंकि वो तो पहले थे, ही, ही इज अ बोधिसत्व जो कि पहले ही मेंशन्ड है। लेकिन बुद्धिस्ट टेक्स्ट में, बुद्धिस्ट मिथोलॉजी में मेंशन्ड है कि मैत्रेय एक फ्यूचर बुद्ध होगा जो कि बेसिकली वर्ल्ड को बचाने के लिए। 2018 Prelims में UPSC ने पूछा था। अवलोकितेश्वरा पर एक और क्वेश्चन है, क्योंकि अवलोकितेश्वरा कुछ बुद्धिस्ट केव्स में उनकी मूर्तियां पाई जाती हैं। अब सवाल यह है कि assuming that he goes to, अगर उन्होंने बोल दिया कि उनकी रीइंकार्नेशन खत्म होगी तो ठीक है, लेकिन सपोज कीजिए वो बोलते हैं कि नहीं, वो रीइंकार्नेट करेंगे और वो कुछ डिसाइड कर लेते हैं, तो इन प्रॉब्लम है कि कुछ कुछ फ्यू सिनेरियोज हैं। एक तो new successor in India as oppose to in Tibet, उनका जो नया सक्सेसर है वो india में पैदा हो सकता है या तिब्बत में हो सकता है। He might be reincarnated as a man, women और अ चाइल्ड, उन्होंने ये भी बोल दिया है कि मैं किसी प्रकार से रीइंकार्नेट हो जाऊंगा। और गडेन फोडरैंग फाउंडेशन, ये एक ग्रुप है जो कि dalai lama ने स्थापित किया हुआ है india में, उन्होंने कहा है कि that group will be responsible for finding Dalai Lama. अब वो कुछ भी करे, dalai lama कुछ भी करे, china के प्लान बहुत ही अलग रहेंगे। China में जो हाईएस्ट लीडर होता है उसका नाम होता है, Tibet buddhism में हाईएस्ट लीडर होता है उसका नाम होता है Dalai Lama. Second highest religious leader का नाम होता है पेन, panchen lama. Panchen lama 1995 में एक panchen lama आइडेंटिफाई किया गया था, मैं अभी दिखाता हूं आपको।
हम्म, panchen lama पांच साल का वो बच्चा था, five year old child was designated as a panchen lama. जिस दिन उनकी डिक्लेरेशन हुई, तीन दिन के बाद ही china ने वो किडनैप कर लिया और तब से लेके आज तक panchen lama जिनको डिक्लेयर किया गया था, ना उसकी फैमिली का कोई पता है, ना उनका कभी बेसिकली कभी भी पब्लिक में किसी प्रकार की कोई वो आई है। China will again have the plan. वो dalai lama को वैसे भी थोड़ा सा एंटी देखते हैं। उन्होंने एक बार इसको कहा था वुल्फ इन मॉन्क्स रोब, ये संत के कपड़े पहने हुआ भेड़िया है। china के द्वारा dalai lama को ऐसा कहा गया था। Despite the spiritual leader reported, repeatedly advocating for his middle way approach. Indeed, Dalai Lama को china के जो Tibet के रूल पर है उस पर बहुत ज्यादा परेशानी नहीं है। वो कहते हैं कि हम फुल इंडिपेंडेंस नहीं सीक करेंगे china से, we just need some autonomy. Chinese government जरूर कोशिश करेगी अपना खुद का dalai lama अपॉइंट करने के लिए, इसीलिए उन्होंने panchen lama को किडनैप भी कर रखा है पिछले पच्चीस सालों से, जो कि होपफुली उनके अकॉर्डिंग चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का बेसिकली पपेट बन जाए। सेम टाइम जो भी चाइनीज पार्टी dalai lama को अपॉइंट करेगी, it would be rejected by Tibetans in India and Tibet. वो बेसिकली सिर्फ dalai lama की बात मानते हैं। Dalai Lama himself has instructed Tibetan Buddhist not to trust anything. Furthermore, एक और बात है, Tibetans will not be the only rejectors. United States ने बहुत लंबे समय से dalai lama को सपोर्ट में रखा है। उन्होंने एक बार डिक्लेरेशन भी की थी यूनाइटेड स्टेट्स ने कि जो tibetan बुद्धिस्ट का जो dalai lama का सक्सेसर होगा वो सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट dalai lama के द्वारा ही चुना जाएगा और किसी के द्वारा चुनाए गए dalai lama को हम लेजिटिमेट नहीं मानेंगे। ये उन्होंने बोला भी था। मोर इंपॉर्टेंटली पिछले साल उन्होंने एक लॉ पास किया यूएसए ने, Tibetan policy and support act, which authorized the use of sanctions on Chinese official who interfere in the process of choosing a fifteenth Dalai Lama against the wishes of the Tibetan worldwide. यानी कि इस समय dalai lama के ऊपर पूरा का पूरा सपोर्ट है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। वेल, उसकी वजह से china खैर रुकने वाला नहीं है। china इज तो आ, मतलब इस प्रकार से उसके स्ट्रेस में प्रेशर में आकर रुकेगा नहीं। They will interfere one way और the other. Experts fear that CCP has been adopting a rather surreptitious approach towards Dalai Lama succession. कई सीनियर लामास को बेसिकली वो ग्रूम कर रहे हैं जो कि dalai lama का रोल ले सके। When indeed it is time to appoint a successor, Chinese government may make it seem like the next Dalai Lama has the backing of the senior Tibetan Buddhist leader. जो सीनियर tibetan बुद्धिस्ट लीडर इस समय Tibet में है वो उनको भी ग्रूम कर रहे हैं पार्टी के लाइन के हिसाब से, और होपफुली वो जब नया dalai lama अपना अपॉइंट करें तो वो उनको लगेगा कि सपोर्ट है। फंडामेंटल बिलीफ इन 1995 जो मैं बता रहा था, गेदुन चोइकी नीमा, ये एक छह साल के बच्चे थे जो कि Tibet में रिकॉग्नाइज किया गए थे इलेवेंथ panchen lama की तरह से, ठीक है, by Dalai Lama, by the present Dalai Lama, considered the second most important spiritual leader in Tibetan Buddhism. ये किडनैप कर लिए, अब तक ना इनकी फैमिली का पता है ना बेसिकली इनका पता है। सीसीपी बेसिकली चूज, जो china की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उन्होंने एक नए प्रॉक्सी को panchen lama बना दी गया जो कि तिब्बतियन डायस्पोरा ने उसको रिकॉग्नाइज करने से रिफ्यूज कर दिया। इसीलिए शायद आपने कभी सुना भी नहीं होगा दूसरे वाले panchen lama का नाम।
सर हमने पहले वाले panchen lama का नाम भी नहीं सुना था, इसीलिए नहीं सुना क्योंकि वो china ने छुपा के रखा हुआ है। Despite its current political limitations, limitations तो बहुत ही हैं, परंतु जो सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन है, बेसिकली भारत में जो तिब्बत गवर्नमेंट है, जो Dalai Lama गवर्नमेंट चलाते हैं, उसको कहा जाता है central Tibet administration. That is the official name of the Tibet government in exile. 2011 में उन Dalai Lama ने तिब्बत के पॉलिटिकल लीडर का रोल तो छोड़ दिया था, अब वो वहां के सिर्फ spiritual leader हैं। और उसके बाद जो लोबसांग सांगे है वो इस समय तिब्बत के पॉलिटिकल लीडर हैं। They would actually have to bear the heavy responsibility, क्योंकि जो अगले वाला आने वाला सिस्टम है वो काफी कॉम्प्लेक्स है। Dalai Lama की रीइंकार्नेशन एक्चुअली में कल्चरल और सिविलाइजेशनल स्ट्रगल है between the Tibets and the China over the control of a whole religion, over the control of whole Tibetan Buddhism. Indeed, उस पूरे के पूरे एरिया को पॉलिटिकली, सोशली, कल्चरली, रिलीजियसली का जो कंट्रोल का जो स्ट्रगल है वो बेसिकली Dalai Lama के जाते ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लोबसांग सांगे या फिर बेसिकली जो सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन के जो भी लीडर होंगे उनके ऊपर आने वाली है। World, there is a strong possibility कि आने वाले समय में world could end up with two Dalai Lamas. एक जो कि Dalai Lama, प्रेजेंट Dalai Lama के द्वारा हो सकता है अपॉइंटेड हो, और दूसरा जो कि चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा, and this will definitely create a bifurcation. Basically जो दूसरा एक्सटर्नल डायस्पोरा है, they would never agree to the Chinese choice, और china ने कुछ ना कुछ अपने वहां पे प्रोपेगेंडा चला के कुछ ना कुछ लोगों को ग्रूम किया हुआ है अपनी साइड, जो कि उसको मानेंगे। So this struggle is going to come in next few years one way और द अदर। हाँ, ये बात है कि बेसिकली तिब्बतियन और जो बाहर का डायस्पोरा है वो बेसिकली मे बी किसी और को मानेंगे नहीं। This is it. ये स्टोरी है। इसमें पढ़ते वक्त जब भी बात करें तो buddhism से रिलेटेड कोई भी वर्ड आए, कोई भी टॉपिक आए तो उसके बारे में डिटेल से थोड़ा सा और ज्यादा जानने की कोशिश करना। Current Affairs से Static क्वेश्चंस उठते रहते हैं, उठते क्या रहते हैं, उठते ही हैं, मतलब दैट इज द प्रोसेस। जो Static है उसको भी उठाना Current Affairs से यूजुअली किया ही जाता है। So remember this. If you need the PDF of this class, you can also uh, join this uh, Telegram channel where the PDF and the notifications of the next classes are shared. Uh, I also, you can also talk to me through this uh, Telegram channel. Uh, कुछ लोगों ने ये A M I T K I L H A R, A नहीं है ये O है, कम से कम 1200-1300 लोग हैं अमित किल्हार में, नाम याद रखिएगा किल्होर है, एच ओ आर, अगर वो स्पेलिंग नहीं समझ में आ रही है तो ओ किल्होर, ठीक है। एंड इन केस अगर कोई और डायरेक्ट क्वेश्चन हो तो, तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भी फाइंड करके you can start, you can join me there and you can send me direct messages, right. So देखते हैं Dalai Lama. Just in case out of curiosity मैं पूछ ही लेता हूं आपसे, आप किसके दल, आप कौन से वाले Dalai Lama को लेजिटिमेट मानेंगे, चाइनीज गवर्नमेंट के या present? That's not much controversial I believe. I think जो प्रेजेंट Dalai Lama बनाते हैं, हमें उन्हीं की तरफ जाना चाहिए। However, Indian government has been more or less ambiguous about it. Indian government का इसके ऊपर क्या स्टैंड रहेगा, क्या नहीं रहेगा, और प्रेजेंट Dalai Lama के जाने के बाद बेसिकली जो तिब्बतियन डेढ़ लाख से ज़्यादा जो तिब्बतियन एग्जाइल में रह रहे हैं पिछले साठ सालों से, उनका क्या फ्यूचर है, उस पर इस समय भारतीय जो गवर्नमेंट है वो थोड़ी सी एम्बिगुअस है, क्योंकि वो China को इस बात के लिए राइल अप नहीं करती है, इन जनरल तिब्बत को यूज नहीं करती है China के अगेंस्ट प्रेशर बनाने के लिए। So we'll see as the things unfold. I will see you in the next class. Have a nice day. Bye.